दोस्तों इसमें पिन पैटर्न कुछ भी काम नहीं करेगा। जैसा हम चेक करते हैं, सिक्योरिटी पे आते हैं, सिक्योरिटी पे आने के बाद हम चेक करते हैं कि इसमें पिन पैटर्न कुछ भी काम नहीं करेगा। देख सकते हैं ये न्यू सिक्योरिटी फ़ोन है, देख सकते हैं ये screen lock, fingerprint lock, face lock कुछ भी काम नहीं करेगा दोस्तों। ये कोई भी चीज़ ओपन नहीं होगा। तो इसका बाईपास करेंगे, आइए जानते हैं इस वीडियो पे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल mobile tech deep में। दोस्तों आज हमारे पास आया हुआ है आईटेल का ये फ़ोन है जिसमें पैटर्न लगा हुआ है। मॉडल नंबर है इसका itel S16 Pro vision 2। ये, ये जो मॉडल है, इसमें दोस्तों पैटर्न लगा हुआ है। तो इसको हम कैसे इसका पैटर्न रिमूव करेंगे और कैसे इसका FRP bypass करेंगे, आइए जानते हैं। तो पहले फ़ोन को पूरा स्विच ऑफ कर देते हैं दोस्तों। तो फ़ोन हमारा स्विच ऑफ हो रहा है। तो दोस्तों इसको पहले हम इसका पैटर्न रिमूव करने के लिए पहले इसको हम हार्ड रिसेट करेंगे। तो हार्ड रिसेट करने के लिए दोस्तों इसमें क्या करना है, आपको वॉल्यूम प्लस नहीं दबाना है, इसमें वॉल्यूम माइनस और पावर बटन, वॉल्यूम माइनस और पावर बटन को एक साथ प्रेस करना है और थोड़ा देर रखना है। उसके बाद जैसे इसमें लोगो आ जाएगा, एक बार फिर से ट्राई करेंगे वॉल्यूम माइनस और पावर बटन को। जैसे इसमें एयरटेल का लोगो आ जाएगा, आपको वॉल्यूम माइनस को दबा के ही रखे रहना है। फिर ये हमारा रिकवरी मोड पे चला जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं बाकी फ़ोन में वॉल्यूम प्लस में होता है, लेकिन इस फ़ोन में आपको वॉल्यूम माइनस दबा के पावर बटन दबाना है, तभी आपका रिकवरी मोड में जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, वाइप डाटा फैक्चर रीसेट करना है दोस्तों। ये देख रहे हैं वाइप डाटा फैक्चरी रीसेट करना है। इसको आपको वॉल्यूम पावर बटन से ओके करना है दोस्तों। ये फैक्ट्री डाटा रीसेट करेंगे। फिर हमारा ये पैटर्न जो लगा हुआ था, पैटर्न पिन पासवर्ड जो भी रहेगा दोस्तों, ये हमारा आ, हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा। फिर से इसको आप करेंगे रिबूट सिस्टम। रिबूट सिस्टम करने के बाद ये हमारा फ़ोन और बूटिंग लेगा, रिबूट होगा और ये चालू हो जाएगा दोस्तों। तो थोड़ा सा इसमें समय लगेगा, पाँच सात मिनट का आपको समय लग जाएगा चालू होते तक। तब तक आपको कुछ भी नहीं करना है, अब तो थोड़ा सा वेट कर लेना है। और ऐसा करने से पहले आपको ध्यान देना है कि आपके फ़ोन पे बीस तीस परसेंट कम से कम मोबाइल में चार्ज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान देंगे, नहीं तो आपको फ़ोन बंद भी हो सकता है। ये देख सकते हैं फ़ोन हमारा ऑन भी हो गया है। अब इसको एक बार हम सेटअप करके देख लेते हैं। स्किप करेंगे इसमें, एक बार देख लेते हैं इसमें FRP भी लगा हुआ है करके। देख सकते हैं इसमें वाईफाई मांग रहा है, ऊपर लॉक का सिंबल भी आ रहा है, मतलब इसमें FRP भी है। तो दोस्तों हम किस इसको हम कैसे FRP इसका बाईपास करेंगे, आइए जानते हैं इस वीडियो पे। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि हम इसको हम कैसे FRP bypass करेंगे, एकदम इजी मेथड से दोस्तों।
तो हम पूरा बैक आ जाते हैं। पूरा बैक आने के बाद आपको क्या करना है, आपको ये इमरजेंसी कॉल है, यहाँ पे आपको आना है। एकदम इजी ट्रिक आपको बता रहा हूँ। और ऊपर इस यहाँ पर आपको तीन बार टैप करना है, तीन बार टैप करना है। तीन बार टैप करने के बाद इस एक दो तीन हो गया ये। अब उसके बाद ये पेंसिल का आइकन पे आना है आपको। पेंसिल के आइकन पे आने के बाद ये जो सैंपल है कॉन्टैक्ट का, इस सैंपल को फिर से टिक कर लेना है। उसके बाद चूज़ फोटो कर लेना है दोस्तों, चूज़ इमेज कर लेना है। इसके बाद आपको थ्री लाइन पे आना है। उसके बाद आपको ये ड्राइव को टच करके रखे रहना है। फिर ये हमारा सेटिंग पे आ जाएगा। अब इसमें आपको परमिशन पे आना है। परमिशन पे आने के बाद दोस्तों ऊपर सर्च बार दिख रहा है, यहाँ पर आपको सर्च करना है सेटिंग। जैसा कि मैं इसमें सेटिंग सर्च कर रहा हूँ, S E double T I N G setting करेंगे कि आपको यहाँ पर पूरा ऑप्शन आ जाएगा। तो इसको हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और हमारे ये सेटिंग दिख रहा है, इसको हम ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के बाद हम यहाँ पर ये ओपन करेंगे, फिर ये हमारा पूरा सेटिंग ओपन हो जाएगा दोस्तों। अब इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें पैटर्न पिन लॉक कुछ भी आपको लगा लेना है। तो हम सिक्योरिटी में आ जाएंगे, सिक्योरिटी को ओपन करेंगे, ऊपर स्क्रीन लॉक पे टैप करेंगे। लेकिन दोस्तों इसमें न्यू सिक्योरिटी है तो ये आपका स्क्रीन लॉक भी इसमें काम नहीं करेगा, फिंगरप्रिंट भी आपका इसमें काम नहीं करेगा, फेस लॉक भी काम नहीं करेगा। तो आपको इसको इसके लिए क्या करना है, आपको स्क्रीन पिनिंग, ये जो लिखा हुआ है स्क्रीन पिनिंग में आना है। आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, आपको ऊपर का ये सब कुछ भी काम नहीं करेगा। तो आपको देख सकते हैं ये नीचे अपडेट फ़ोन है, इसमें ये काम नहीं करेगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको नीचे से आना है स्क्रीन पिनिंग, तो यहाँ पे आपको आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ये आ, इसको ऑन कर लेना है स्क्रीन पिनिंग को, और उसके नीचे जो ऑप्शन है इसको भी ऑन कर लेना। इसके बाद आपको ये पिन पैटर्न पासवर्ड आपको जो आपको ठीक लगता है वो आपको इसमें लगा लेना है। जैसा कि मैं इसमें पैटर्न लगा दे रहा हूँ, दो बार से आपको करना है। उसके बाद इसमें सिक्योरिटी आंसर में one two three one two three करके डाल देना है आपको। जैसा कि मैं इसमें डाल देता हूँ वन टू थ्री। फिर से दोनों में ऊपर नीचे दोनों में आपको वन टू थ्री ही डाल देना है, आप कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। फिर मैं इसको ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद डन कर देंगे। उसके बाद हम बैक कर देंगे। एक बार चेक भी कर लेंगे हमारा स्क्रीन लॉक हुआ कि नहीं हुआ। ये हो चुका है दोस्तों। अब हमको पूरा बैक आ जाना है दोस्तों। इसके बाद क्या करना है, आपको पूरा बैक आ जाना है। ये पूरा बैक आ गए। उसके बाद फिर से आप आपको नेक्स्ट सेटअप कर लेना है और हम हमें वाईफाई के ऑप्शन पे आ जाना है और कोई भी एक वाईफाई से कनेक्ट हो जाना है दोस्तों। जैसा कि मैं कनेक्ट हो जा रहा हूँ, ये फ़ोन हमारा अपडेट ले रहा है, इंस्टॉलेशन अपडेट लिखा रहा है क्योंकि हमारा फ़ोन वाईफाई से कनेक्ट हो गया है। तो ये फ़ोन चेकिंग अपडेट ले रहा है, तो थोड़ा सा समय लगे, देख सकते हो गया है। अब ये डोंट कॉपी का ऑप्शन भी आ चुका था। अब इसके बाद हमको क्या करना है, हमें जो पैटर्न डाला हुआ था हम वही डालना है हमको। उसके बाद ये स्किप का ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों, फिर स्किप करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, फिर से आपको एक बार और पैटर्न डाल देना है। जो पैटर्न आप डाले थे एक बार फिर से आपको उसी डाल लेना है और सेटअप को फिर से एक बार और मांग रहा है, फिर से डालेंगे, आपको स्किप करेंगे। जो जितने बार आपको पैटर्न मांगे उतने बार आपको डालना है और वही पैटर्न डालना है, दूसरा नहीं डालना है। फिर ये हमारा ये getting your phone ready करके ऑप्शन आ गया है, मतलब हमारा फ़ोन अब ये कंप्लीट ऑन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, फिर से नेक्स्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका फ़ोन पूरा FRP Bypass हो जाएगा। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब।